सभी को नमस्कार। Maa Academy Lucknow के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आज हम लोग बेसिक मैथ के क्लास टू की बात करने जा रहे हैं, जिसमें हम लोग जोड़ घटाव की बातें किए थे, कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट जो पहली क्लास को ना देखा हो कृपया उस पहली क्लास को देख लीजिए। तो दूसरी क्लास आपको जो इसमें महत्वपूर्ण हम क्वेश्चंस कराने जा रहे हैं, प्रीवियस पेपर पिछले आए हुए कई सालों के प्रश्नों की संग्रह को लेकर आए हैं, तो उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस को करेंगे तो आपकी बहुत बेहतर कैपेसिटी बन जाएगी करने के लिए। तो आते हैं सभी, चलते हैं पहले क्वेश्चन पे, और पहला क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पे रहा ये वाला। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए शायद आपको टाइम टेकिंग लगता है, बट इसको आप के मेथड से आपको रूबरू कराते हैं आराम से करके, फिर आप करिएगा, फिर मैं जल्दी से आपको कराता हूँ जल्दी वाले तरीके। तो पहले तो एक बेसिक कॉन्सेप्ट के द्वारा आप देखेंगे कैसे इसको जल्दी से कर सकते हो। तो आप कल मैंने एक चीज बताई कि जब कभी 22 सही एक बटा दो लिखा हो, 22 सही, इसका मतलब आप देखते हैं इसको क्या बोलते हैं, मिश्रित भिन्न बोलते हैं। और मिश्रित भिन्न को अलग करते हैं, जैसा कि मैंने एक मान करके लिया था, जैसे हस्बैंड वाइफ की बात करें भाई कंप्लीट इनकम्प्लीट नंबर, पढ़ा लिखा अनपढ़ को जब जोड़ते हैं तो मिश्रित बनता है। वैसे ये क्या है, कंप्लीट इनकम्प्लीट ऐसे अलग होता है, डिवोर्स होगा तो ये अलग अलग हो जाएगा, बाईस अलग एक बटा दो अलग हो जाएगा। तो इस तरीके से यदि मैंने बोला था ये निगेटिव चौदह लिखा है तीन बटा चार, तो इसका मतलब ही होगा माइनस चौदह ये भी हो जाएगा और माइनस तीन बटा चार ये भी हो जाएगा। ये दो बातें आप यदि इसमें पकड़ लेते हैं तो बातें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो मैं इसको अलग करके पहले एक बार पूरा डिटेल्स करवा देता हूं, फिर आपको तरीका दो सेकंड वाला मैं सीधा करूं डायरेक्टली। तो आप देखो 22 और प्लस तेईस, बाईस और तेईस को जोड़ेंगे 45 हो जाएगा। और बेटा 45 में से जब हम यहाँ पे 14 माइनस कर देंगे तो आप सीधा सीधा देखोगे 31 बचेगा। 31 में हम जब 7 जोड़ लेंगे तो बोलेंगे 38 बचेगा। बोलो समझ में आया? तो इतनी बातें सिर्फ यहाँ नंबर की बात करूँ तो यहाँ नंबर हमारे पास 38 आएगा। तो यहाँ पे इतनी बात समझ में आ गई। उसके बाद आप देखोगे एक बटा चार वाला हर, एक बटा चार और एक बटा चार वाला हर देखते हैं तो एक बटा चार वाले दो नंबर, ये रहेगा निगेटिव, तीन में से एक जाएगा तो ये बचेगा माइनस दो बटा चार, ठीक है। माइनस दो बटा चार का मतलब एक बटा दो, वो भी माइनस एक बटा दो ये वाला और एक बटा दो ये वाला, मतलब हमारे पास सिर्फ बचेगा दो बटा तीन। तो ऑप्शन आप देखते बारे में आप बता सकते हो ऑप्शन नंबर पहला है, ठीक है। तो ये तो रहा हमारा डरे मतलब जल्दी वाला तरीका, बट आपको ऐसा समझ नहीं आता तो मैं पूरा एक्सप्लेन करके आपको समझाना चाहता हूँ, फिर आप जल्दी से इस क्वेश्चंस को फिर से रिपीट रिपीट करके मैं बताऊंगा, ठीक है। तो बने रहिए, बहुत ध्यान से समझना होगा आपको, तभी ये सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएगी, ठीक है। इसीलिए मैं अलग से देखिए बेसिक को अलग से करके मैं बता रहा हूँ, बाकी जिन भाई बंधु को नहीं समझ में आती बातें सही से तो आराम से सीखिए और बार बार वीडियोस को कृपया देखें, एक से दो बार, तीन बार, दिन भर में तीन बार कम से कम देखिए, जिससे आपको पूरी मैथमेटिक्स बहुत अच्छे से आने लगेगी। ये मेरा दावा है कि आ जाएगा आपको। तो बेटा 22 प्लस और एक बटा दो अलग कर लो, ठीक है।
और प्लस तेईस को अलग कर लो और प्लस एक बटा चार अलग कर लो, ठीक है। और ये जो चौदह माइनस में लिखा तो माइनस चौदह, और आपको मैंने बताया हो जब कभी मिश्रित भिन्न के सामने निगेटिव हो तो ये पूर्णांक का पूर्णांक दोनों, मतलब भिन्न वाला और कंप्लीट नंबर पूर्णांक दोनों निगेटिव होता है, तो माइनस तीन बटा चार और प्लस सात ये हो जाएगा, प्लस तीन बटा दो बटा तीन ये हो जाएगा। इतनी बात शायद समझ में आ गई होगी। तो मैंने कहा ये देखो कंप्लीट नंबर और ये बाईस और ये सात, आप इसको जब जोड़ोगे पैंतालीस हो जाएगा, पैंतालीस और मिस प्लस सात जोड़ोगे पैंतालीस सात बावन, और बावन में से बेटा यहाँ पे जब आप माइनस करोगे चौदह, तो बावन में से जब आप चौदह माइनस करोगे तो आप देख रहे हो अड़तीस बचेगा यहाँ पे। इतनी बात समझ में आ गई, तो यहाँ पे अड़तीस बच रहा है, क्लियर। अब इसके बाद में आप देखना होगा आपको हर जिसके समान समान वाले हर, तो समान वाले नंबर हर वाले आप देखो कि किसके हर समान है। तो यहाँ पे मैंने देखा कि हर जो समान वाले नंबर आ रहे हैं वो हमारे पास कौन कौन से हैं, तो समान वाले हर एक बटा चार वाला और तीन बटा चार वाला, ये दोनों। तो एक बटा चार में से माइनस तीन बटा चार जब माइनस करोगे, एक बटा चार में से माइनस तीन बटा चार माइनस करोगे तो हर तो चार ही बचेगा, ये तो आपको पता है, चार ही बचेगा। लेकिन अंश में क्या होगा, तीन में से एक गया, मैं पहले ही क्लास में बताया हूं, तीन में से एक जाएगा तो दो बचेगा, लेकिन बड़ा नंबर निगेटिव है, इसके सामने चिन्ह कौन सा होगा, निगेटिव होगा, बस यही समझना होगा, ठीक है। मतलब दो बटा चार, और दो बटा चार को जब सिंप्लीफाई करोगे तो बेटा ये बचेगा एक बटा दो, मतलब ये भी आपका खत्म हो जाएगा एक बटा दो, मतलब माइनस एक बटा दो। हमारे पास बचा क्या है, प्लस एक बटा दो, यहाँ प्लस एक बटा दो, और क्या बचा हुआ दो बटा तीन, तो यहाँ पे बचा हुआ दो बटा तीन, क्लियर। तो एक बटा दो, एक बटा दो, ये निगेटिव चिन्ह है या पॉजिटिव चिन्ह है, ये दोनों खत्म हो गया। बचा हमारे पास क्या, अड़तीस बचा हुआ और दो बटा तीन बचा हुआ, तो यहाँ दो बटा तीन प्लस में लिखो या सही में लिखो, तो हमारा आंसर पहला ऑप्शन आएगा अड़तीस सही दो बटा तीन। शायद आशा है कि आपको समझ में आया होगा, ना आया हो फिर से आप एक बार कमेंट करेंगे, और हम बेसिक जो भी जैसा ही भी आपको डिमांड है उस तरीके से आपको बातें प्रोवाइड कर देंगे, करवा देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे बेटा देखो, यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे डायरेक्टली आप मतलब जल्दी से आप करना चाहते हैं, ये प्रोसेस समझ में आया, एक से दो बार करिएगा। उसके बाद करने के बाद क्या करना, पूर्णांक को पूर्णांक से डायरेक्टली जोड़ देना और भिन्न को भिन्न से जोड़ते घटाते हैं तो आपका डायरेक्ट क्वेश्चंस का आंसर आ जाता है, ठीक है। जैसा कि मैं सेकेंड नंबर पे अप्लाई करता हूं, आप तीन बार कम से कम करना, दो बार कम से मिनिमम दो बार तो करना ही करना, ठीक है। तो एक से दो बार, तीन बार, जितनी बार आप करोगे क्वेश्चन उतनी बेहतर तरीके से आपके जहन में बैठ जाएगा। तो मैं अगला क्वेश्चन लेता हूं, अगला क्वेश्चन सेम एज ऐसा कुछ दिख रहा होगा और इस क्वेश्चन को भी सेम एज बेटा करोगे। तो आप यहाँ पे देखो, आप करना क्या होगा, यहाँ पे सेम एज ऐसे ही करना है, ट्वेंटी थ्री यहाँ पे अलग करना है, प्लस पाँच बटा नौ अलग करना है ऐसे, प्लस दस अलग करना और दो बटा तीन। मैं सारे नंबर को बहुत आसानी से करा दूंगा। सत्रह जब निगेटिव लगा तो माइनस सत्रह भी माइनस चार बटा ये भी चार बटा नौ भी निगेटिव हो जाएगा।
वैसे माइनस छः में माइनस एक बटा दो दोनों निगेटिव हो जाएगा। इतनी बात यदि आपको क्लियर है तो आपको बताना चाहता हूँ तेईस और प्लस दस ये करेंगे तैंतीस हो जाएगा। और तैंतीस में से आपको सत्रह और माइनस छः, देखिए निगेटिव निगेटिव है, दो निगेटिव सत्रह और ये देखो माइनस सत्रह और माइनस छः, माइनस कितना हो जाएगा माइनस तेईस, माइनस तेईस ये और ये और ये खत्म हो जाए। इतनी बात शायद समझ में आ गई हो। मतलब दो निगेटिव निगेटिव जुड़ता ही आपको मैं बता चुका हूं। कहने का मतलब तेईस प्लस दस माइनस सत्रह माइनस छः ये अलग कर लो, और पांच बटा नौ प्लस दो बटा तीन और माइनस चार बटा नौ और माइनस एक बटा दो, इतने नंबर अलग कर लो। जब आप इन दोनों को जोड़ोगे तो देखो ना ये तेईस और ये पॉजिटिव एक निगेटिव घट जाएगा। घटने के बाद हमारे पास नंबर जो बचेगा वो दस बचेगा, ठीक है। अब ये आप देखो ना नौ में से ये वाला दोनों नंबर, ये और ये वाला नंबर, माइनस चार बटा नौ और पांच बटा नौ, इन दोनों को देखिए हर समान है। जब पांच बटा और ये पांच बटा नौ और माइनस चार बटा नौ जब आप घटाओगे तो बचेगा यहाँ पे हर समान, तो अंश घटेगा। पांच में से चार घटेगा तो एक बचेगा, एक बटा नौ बचेगा, वो भी कैसा प्लस या माइनस, प्लस में, प्लस एक बटा नौ, एक बटा नौ, दो बटा तीन और माइनस एक बटा दो। अब आप क्या करोगे, यहाँ पे दोनों का एलसीएम लोगे, क्या करोगे एलसीएम लोगे। अब यहाँ पे पहले तो आप ये दो बटा तीन और एक बटा दो को घटा लीजिए। घटाने के लिए क्या करना होगा आपको, पहले तो हर दोनों का समान होना चाहिए। क्या होना चाहिए, हर दोनों का। हर समान करने के लिए भाई इसका गुणा इधर और इसका गुणा इधर, इन दोनों को जब कभी भिन्न हो, इसका पहले का अंश इसके हर में, पहले का हर दूसरे के अंश में और दूसरे का हर पहले के अंश में क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेना, तो ये चार हो जाएगा और तीन हो जाएगा। मतलब ये चार माइनस तीन और बटा इन दोनों को आपस में, अंश हर को आपस में गुणा कर लेना, इस तरह क्रॉस क्रॉस कर देना और दोनों के हर को आपस में गुणा कर देंगे। डायरेक्ट भिन्न को जोड़ने और घटाने का तरीका मैं अभी रिपीट कर दूंगा इस क्वेश्चन को। ये छह हो जाएगा, तो चार में से तीन जाएगा तो एक बटा छह बचेगा। कितना हो जाएगा, एक बटा छह। तो ये इसका मान तो एक बटा छह भी पॉजिटिव में आएगा। एक बटा छह बचा हुआ एक बटा नौ, एक बटा छह। जब एक बटा छह और प्लस एक बटा नौ को जोड़ोगे तो क्या आएगा, आप ये देखो, तो नौ इधर करेंगे और छह इधर गुणा करेंगे, नौ इधर हो जाएगा और छह इधर हो जाएगा, और आपस में नौ गुणे छह, नौ छक चौवन हो जाएगा, नौ छह पंद्रह, पंद्रह बटा चौवन, और पंद्रह बटा चौवन बेटा कितना हो जाएगा, इसको काटोगे तो दस तो सीधा सीधा बचा हुआ, तीन तीन से काटोगे तो तीन पचे पंद्रह और तीन से काटेंगे तीन के तीन, और तीन से कटने वाला नहीं है तो ये तीन से नहीं कटने वाला कोई नंबर है, तो यहाँ पे अच्छा तीन आठ चौबीस, आठ से कट जाएगा, तीन आठ चौबीस, पाँच बटा अट्ठारह। तो आप ये देख पा रहे होंगे ये नंबर दस सही पाँच बटा अट्ठारह आ रहा है, तो इनमें से कोई नहीं का ऑप्शन आ रहा है। इसके अलावा नौ छः पंद्रह, इसके अलावा कोई कटने वाला नंबर नहीं है। और यहाँ पे एक बार फिर रीचेक कर लेना, एक बार कभी मिस्टेक हो सकती है। दो दूना चार, तीन एक के तीन, चार में से तीन, एक बटा छः, तो छः इधर नौ इधर, नौ छक चौवन, पंद्रह बटा चौवन का मतलब तीन से काटेंगे तीन बचे पंद्रह, और तीन से नीचे तीन एक के तीन, और चौबीस हो जाएगा तीन आठ चौबीस, तो दस सही पाँच बटा अट्ठारह इज करेक्ट आंसर, ठीक है। मैं एक बार ये तो पूरा डिटेल्स रहा बेटा, एक बार पूरा करना, फिर भी कहीं समझ नहीं आता तो इसको एक बार रिपीट कर देना, ठीक है, रिपीट करके करना। अब मैं आपको इसी क्वेश्चंस को, यदि इसी क्वेश्चन को मैं डायरेक्ट करना चाहूँ, है ना, इतना पूरा टीम, ये सब प्रीवियस बेटा, प्रीवियस आए हुए पेपर का क्वेश्चंस हैं, ठीक है। ये मत सोचना कि अपने हिसाब से ऐसे बना लिया, ऐसा नहीं है। आपको समझाने के लिए सारे प्रीवियस क्वेश्चन लेता हूँ, क्यों ऐसा करोगे तो हो सकता है यही क्वेश्चन फिर से रिपीट हो जाए, इसीलिए मैं लेके आया हूँ ये क्वेश्चन को, ठीक है। तो चलते हैं, अब इसको जल्दी से फिर से एक बार रिपीट करेंगे और इस प्रश्नों को फिर से करने का प्रयास करते हैं। ऐसे जब 30-40 क्वेश्चन आप करोगे, रोज रोज प्रैक्टिस करोगे, जिससे आपको सारी बातें समझ में आने लगेंगी, ठीक है। तो अब आते हैं हम क्वेश्चन को फिर से करते हैं। तो आप डायरेक्ट करो तेईस, तेईस में दस ये और माइनस सत्रह और माइनस छः, माइनस सत्रह माइनस छः मिलाकर आपको सत्रह और तीन बीस और तीन छः, तो ये और ये मिला के ये तेईस खत्म हो जाएगा, हमारे पास बचेगा नंबर दस। इतनी बात समझ में आनी चाहिए। दूसरी, जब दो के हर समान समान है नौ नौ, तो पांच में से चार घटाओगे बचेगा एक बटा नौ, इतनी बात समझ में आई। और फिर हमारे पास बचेगा दो बटा तीन और माइनस एक बटा दो। और आप सीधा तीनों का एलसीएम ले सकते हो, डायरेक्टली आप तीनों का एलसीएम ले सकते हो, अट्ठारह देख रहे हैं एलसीएम आ सकता है, डायरेक्टली भी हो सकता है और अलग-अलग। यदि अट्ठारह बनाना है डायरेक्टली तो आप देखो ये डायरेक्ट, अब अट्ठारह का एलसीएम डायरेक्ट लेना चाहते हो तो बहुत अच्छी बात है। तो ये नौ दूना अट्ठारह, दो दो ऊपर नीचे गुणा हो जाएगा, ये छत्तीस का अट्ठारह छः छः गुणा हो जाएगा और ये नौ नौ गुणा हो जाएगा, ठीक है। तो ऊपर नीचे अंश और हर में सबका अट्ठारह एलसीएम हो गया। अट्ठारह एलसीएम होने के बाद आप देखो इसको दो बचेगा, ये दो हो गया, छह दूना बारह हो जाएगा और माइनस नौ हो जाएगा। बारह और दो कितना हो जाएगा चौदह, चौदह में से नौ जाएगा तो आपको बता दो बचेगा कितना पांच, तो पांच बटा कितना हो जाएगा अट्ठारह। तो वही आंसर यहां पर भी आ रहा है जितना पहले आ रहा था, ठीक है। तो आपको शायद आशा है कि समझ में आया होगा। तो इस प्रकार आप जल्दी से क्वेश्चंस को कर पाओगे। यदि फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप प्लीज एक बार कमेंट करके बताओगे कि सर यहाँ पे ऐसा प्रॉब्लम हो रही, तो एक बार मैं समझाने का जरूर प्रयास करूंगा, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो अगले प्रश्न में देखते हैं, अगला प्रश्न जो हमारे स्क्रीन पे है वो देखो कैसे लगेगा।
तो सी मैच ऐसा कुछ नंबर है और यहाँ पे सारा सारा पॉजिटिव नंबर दिख रहा है, सारा पॉजिटिव नंबर है, तो ऑप्शनल की कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ पे शायद आपको। मैं डायरेक्ट ऑप्शन से भी घटाने का प्रयास करूंगा, इसीलिए मैं अभी देखो आप तो धीरे धीरे सीख रहे हो, तो बड़े बड़े लेवल के क्वेश्चन आप सीख जाओगे, ये मैं वादा करता हूँ आपसे, पक्का सीख जाओगे, बट हमारे साथ लगे रहिए। तब तो यहाँ पे देखिए डायरेक्ट नंबर की बात करूं पहले तो मैं आपको एक्सप्लेन करके बताता हूँ। दस और आठ बटा सात प्लस बीस और चार बटा सात, बहुत आसानी से देखिएगा, हर एक प्रकार का क्वेश्चन जो आपको दिक्कत करता है वो सभी क्वेश्चनों का सत्यानाश यहाँ करेंगे। और छः प्लस ग्यारह बटा इक्कीस, ठीक है बेटा। अब यहाँ पे देखो दस और दस बीस, ये तीस हो गया, और दो तीस और दो बत्तीस हो जाएगा, और बत्तीस और छः अड़तीस आ जाएगा। तो यहाँ पे पूरा मैं लिखता हूँ अड़तीस, कोई दिक्कत इतनी इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे देखना ये है इसके हर समान है, दो नंबरों के हर समान है, तो आप लिखना चाहो तो लिख लो ऐसे सात आठ चार बारह, बारह बटा सात यहाँ पे सीधा कर सकते हो, प्लस दो बटा दो बटा यहाँ पे सॉरी तीन बटा लिखा हुआ है, तीन बटा चौदह, तीन बटा चौदह और प्लस ग्यारह बटा इक्कीस। देखो मैं सबके हर को एक साथ में करके भी बना सकता था, कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी, लेकिन यहाँ पे देखना कैसे करेंगे। अब यहाँ पे तीनों का हर देख रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट है, तो डिफरेंट डिफरेंट हर है, परेशान होना नहीं है आपको कि हाँ, लेकिन हाँ तीनों का एलसीएम लेके आप बराबर कर सकते हो, बयालीस आ सकता है। देखो सात के पहाड़े में, चौदह के पहाड़े में और इक्कीस के पहाड़े में बयालीस आ सकता है। बयालीस बनाने के लिए चौदह दूना बयालीस, यस, हर में दो गुना करोगे तो अंश में भी दो गुना करना पड़ेगा, ये आपका भिन्न का कॉन्सेप्ट कहता। यदि हर में दो गुना आपने किसी नंबर में किया, कहने मतलब कोई इंसान है अपने पैर में लाठी मारी तो सिर में मारना पड़ेगा बराबर रूप से, और बयालीस को करने के लिए बयालीस बनाना है चौदह को, चौदह तिया बयालीस और अंश हर में तीन तीन से गुणा करोगे। इस समय भी सात सात छंग बयालीस छः छः गुना करोगे तो ये पूरा बयालीस हो जाएगा पूरे नंबर। तो देखिए चौदह छंग चौरासी, ये हो जाएगा चौरासी, ऐसे जोड़ लो यहाँ पे, ये चौरासी हो जाएगा अंश इसका, तीन त्रिक का नौ इसका अंश हो जाएगा, और ये ग्यारह दूना बाईस हो जाएगा, बाईस और प्लस नौ यहाँ पे। टोटल जब जोड़ लेंगे चार दो छः, नौ छः पंद्रह, पंद्रह के पाँच और आठ दो दस एक ग्यारह, एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह बटा यहाँ पे बयालीस आएगा, एक सौ पंद्रह बटा बयालीस, और यहाँ बचेगा देखो अड़तीस, अड़तीस हो गया और एक सौ पंद्रह बटा बयालीस। अब इसको आप क्या करिए, काटिए या भाग कर दीजिए बयालीस से बयालीस, मतलब जब आप बयालीस से भाग करोगे दो बार जाए, बयालीस दूना चौरासी, बयालीस दूना चौरासी, दो इसके पास और आएगा, कितना आएगा? अड़तीस तो है ही है आपके पास, दो और मिल जाएगा, अड़तीस दो बयालीस, और एक सौ पंद्रह में से जब आप एक सौ पंद्रह को एक सौ पंद्रह को जब आप भाग करना चाहते हो, अब इसको मैं मिटा दूं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हाँ स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद फिर मैं आगे, क्योंकि स्पेस नहीं हमारे पास यहाँ पे, नहीं तो आप क्लियरिटी समझ नहीं आएगी आपको। देखो मैं हटा देता हूँ इसको। तो अब यहाँ पे क्या होगा, देखो जब यहाँ पे इसको भाग किया 115 को जब भाग करोगे 42 से, तो बयालीस से जब भाग करोगे बयालीस दूना चौरासी, और ये चौरासी और एक बचेगा, और यहाँ पे 10, 10 में से दो, 21 बचा, कितना हो गया 21, 21, नहीं एक मिनट, 21 नहीं, ये 31 बचेगा, ठीक है, ये हुआ 31। तो आप देखोगे दो बार जाएगा, कितनी बार जाएगा, दो बार, जिससे भाग जितनी बार आता है भागफल उसको सही में लिखा जाता है, जितना शेष बचता अंश में लिखते हैं, जिससे भाग कर रहे हैं हर में लिखते हैं। देखो ये तो 38 और दो मिलाकर ये 40 हो जाएगा, 40 सही इकतीस बटा बयालीस आएगा। क्लियर? इतनी बात शायद समझ में आई होगी आपको। यदि इतनी बातें समझ में आई तो डायरेक्ट एक बार कोशिश करिए कि ये क्वेश्चन आप 20 से 25 सेकंड में कर लीजिए। यदि ये 20 से 25 सेकंड 10 सेकंड में हो जाता है तो और बेहतर चीजें हैं आपके लिए। और आपके एग्जाम में जरूर कोई भी ऐसा एग्जाम नहीं जिस एग्जाम में ना आए, हाई लेवल की बात नहीं कर रहा हूं मैं, यहाँ छोटे लेवल के जितने भी नॉर्मल एग्जाम होते हैं, कॉम्पिटेटिव वनडे एग्जाम, उसमें ऐसे क्वेश्चन मिल जाते हैं। और आप प्रीवियस पेपर में आप क्वेश्चन देखोगे या कोई भी किताब उठा के देखोगे तो वहां भी ये प्रश्न मिलेगा आपको, ठीक है। तो अब इसी क्वेश्चन को मैं जल्दी कैसे करता हूँ वो भी देख लो, और जल्दी से इस क्वेश्चन को फिर से रिपीट करता हूँ, उसके बाद देखिए ध्यान से, इतना टाइम करने की जरूरत नहीं लगती। तो एक बार तो आप पूरा विस्तार करोगे, फिर नॉर्मली करोगे, उसके बाद अब जब एक से दो बार जब कर लोगे आपको समझ में बातें आ जाएंगी तो कैसे करोगे आप। देखो अब इसी क्वेश्चन को 10 20 30 हो जाएगा, 30 दो बत्तीस, बत्तीस और छह अड़तीस, आपका आंसर 38 आ जाएगा सीधा। तो आप 38, अब देखो सब कोई नंबर ऑप्शन में दिख नहीं रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब आगे देखोगे जब 7 और 7 हर समान है और 8 4 12 हो गया, बारह बटा सात का मतलब हो गया बेटा, बारह बटा सात का मतलब हो गया एक सही, सात से भाग करो सात इक्के सात, सात पांच बारह, पांच बटा सात, तो ये तो मिलेगा एक सही पांच बटा सात, यहाँ पे हमको ऐसे लिख लो। फिर तीन बटा चौदह मिलेगा हमको, और यहाँ पे दिस, तो यहाँ पे मिला मेरे पास तीन बटा चौदह भी मिल गया और प्लस ग्यारह बटा इक्कीस भी मिल गया, ठीक है। ये इतने नंबर हैं, इन्हीं को हल करना है। जो सात का और चौदह का एलसीएम हमको एक तो और मिल ही गया यहाँ से, ये भी हटा दो, यहाँ एक ऐड कर दो, तो अड़तीस के जगह हमारे पास हो जाएगा उनतालीस। क्या हो जाएगा उनतालीस। जब इन दोनों को बराबर करोगे, जब इन दोनों को बराबर करोगे, देखो ये चौदह है चौदह है, तो दो दो गुना ऊपर नीचे कर लो, पांच दूना दस, दस और तीन तेरह, तेरह बटा कितना हो जाएगा चौदह, और ये ग्यारह बटा इक्कीस।
ये दोनों नंबर जब हल करोगे, चौदह और इक्कीस का कोई तरीका नहीं है कि जो हल करने के लिए अब सिर्फ एलसीएम के अलावा कुछ नहीं कर सकते हो। चौदह और इक्कीस के पहाड़े में बेटा जो आएगा, चौदह इक्कीस के पहाड़े में चौदह और इक्कीस का जब पहाड़ा पढ़ोगे तो आप चौदह तिया बयालीस और इक्कीस दूना बयालीस, बयालीस आ सकता है। तो इसको बेटा बयालीस करने के लिए दो गुना ऊपर दो गुना नीचे, और इसको भी बयालीस करने के लिए चौदह तिया बयालीस होता है, तो चौदह को तीन गुना करेंगे तो अंश को भी तीन गुना करना पड़ेगा। और तेरह तिया उनतालीस ही, ग्यारह दूना बाईस ही, उनतालीस प्लस बाईस बटा बयालीस, और इन नौ दो ग्यारह हो जाएगा और तीन दो पाँच एक छः हो जाएगा बटा और ये बयालीस। जब इसको भाग करोगे तो एक बार जाएगा, इसको भाग करोगे तो एक बार जाएगा और क्या बचेगा, उन्नीस बचेगा, उन्नीस बटा बयालीस बचेगा, ठीक है। तो हमारे पास हुआ एक उन्नीस बटा बयालीस आया, तो उन उनतालीस था, एक और मिल गया हमको, मिल गया चालीस सही उन्नीस बटा बयालीस, क्लियर। तो हमारा जो ऑप्शन आया वो पहला ऑप्शन दिखाई दिया होगा। तो इस तरीके से आप कर सकते हो और बहुत कम मिनिमम समय में कर सकते हो, ऑप्शनल भी देख देख करके कर सकते हो, अप्रॉक्स में कितनी वैल्यू आएगी, ठीक है। तो इस तरीके से भी किया जा सकता है। अगले टाइप का प्रश्न, इसको दो दो एक एक तीन तीन जितनी बार आपके मन कहे उतना करना। और इस टाइप के और भी प्रश्न हैं, लेकिन इससे रिलेटेड अभी ये वाले भी प्रश्न हैं, पहले इसको कर लेते हैं तो छोटे वाले प्रश्न करते हैं, पहले भिन्न वाले पे ही बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो आते हैं अगले, अगला जो हमारा प्रश्न है वो वाला देखो। देखो अब अब आपको क्या करना है, यहां पर भी तिहत्तर प्लस एक बटा आठ करना है ऐसे, ठीक है, और माइनस उनतीस माइनस तीन बटा चार का, देखो देखते पर में निगेटिविटी समझ में आ रही, माइनस बीस और माइनस सात बटा आठ और प्लस छब्बीस प्लस नौ बटा दस, ये आपके माइंड में आना ही चाहिए इतनी बात। यदि इतनी बात आपके दिमाग में आ जाती है तो शायद आपको समझ में आ जाएगा। फिर जब आपको तिहत्तर, देखो माइनस और निगेटिव निगेटिव दो नंबर दिख रहे हैं, दो पॉजिटिव दो निगेटिव। जब तिहत्तर में से तिहत्तर और छब्बीस को जोड़ोगे तो छह तीन नौ हो जाएगा। देखो इकाई से इकाई जोड़ोगे छह तीन नौ और सात दो नौ नौ निन्यानवे और माइनस, जब ये निगेटिव और ये निगेटिव जोड़ोगे तो आप बताओ ना ये नौ हो जाएगा, दो दो चार उनचास, ठीक है। तो इतनी बात समझ में आ गई कि निन्यानवे से उनचास माइनस करोगे तो जीरो हो जाएगा, मतलब पचास वो भी पॉजिटिव में बचेगा। एक प्लस एक माइनस मैंने पहली वीडियोस में जोड़ और घटाव की पहली वीडियोस में मैं बता चुका हूं कि जोड़ और घटाव में एक प्लस एक माइनस घटता है और चिन्ह हमेशा बड़े नंबर के सामने का लगता है। क्लियर हो गई बेटा। अब क्या करना होगा, अब यहाँ पे एक बटा आठ, तीन बटा चार, ये सारे नंबर को जोड़ना है, ठीक है। तो आप ये देखो, एक नंबर हमारे पास यहाँ पे लिखा क्या है, अब नंबर ये लिखा है, एक नंबर लिखा है एक बटा आठ और दूसरा सात बटा आठ। तो एक बटा आठ में माइनस सात बटा आठ जब घटाओगे तो क्या बचेगा? देखो हर समान है, जब हर समान हो और हमको घटाना हो तो अंश को घटाते हैं सिर्फ, तो सात में से एक जाएगा तो माइनस बचेगा और माइनस छः बटा आठ बचेगा। कितना? माइनस छः बटा आठ। सात में से एक गया और छः बचेगा, वो भी निगेटिव बचेगा। क्यों? क्योंकि बिगर नंबर बड़ा सात वाला छोट क्या है, बड़ा नंबर, इसलिए उसके सामने का चिन्ह लिया जाएगा। और दो दो से इसको जब काट देंगे तो दो तीन छः और दो चौक आठ, मतलब माइनस तीन बटा चार बचेगा। क्या बचेगा? माइनस तीन बटा चार। माइनस तीन बटा चार और एक हमारा, हमारे पास नंबर माइनस तीन बटा चार का और एक दूसरा नंबर लिखा हुआ है, और एक नंबर यहाँ पे बचा हुआ नौ बटा दस। देखो ध्यान से, ये नंबर माइनस तीन बटा चार और माइनस तीन बटा चार दो हो गया, मतलब तीन तीन छः हो जाएगा। कहने का तात्पर्य माइनस छः बटा चार और यहाँ पे प्लस नौ बटा दस, ठीक है। दो दो से काटेंगे तो माइनस तीन बटा दो बचेगा और प्लस नौ बटा दस बचेगा, ठीक है। जब इन दोनों नंबरों को हल करेंगे तो इसका डिनोमिनेटर पांच, इसका जो हर है वो देखिए डिफरेंट है, तो इसको करने के लिए इसका हर पाँच दो है, इसका पाँच है, तो आप इसमें पाँच पाँच से ऊपर नीचे गुणा कर लो आंसर में, तो इसका भी हर दस हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस पंद्रह और प्लस नौ बटा दस हो जाएगा। और बेटा पंद्रह में से जब नौ आप निकालोगे तो माइनस बचेगा, माइनस छः बचेगा। क्या बचेगा? माइनस छः बचेगा, तो बचेगा माइनस छः बटा दस, माइनस छः बटा दस। और आपकी वैल्यू जो माइनस छः बटा दस आई है, इसको जब काटोगे तो आपको बता दूं ये बचेगा माइनस तीन बटा पाँच, माइनस तीन बटा पाँच। क्या होगा? माइनस तीन बटा पाँच। और आपको अब आसान हो गया कि पचास में से माइनस तीन बटा पाँच कैसे घटाना है, ठीक है। ये एक नंबर ये मैं पहली वीडियो से बता चुका हूं, जब कभी भी ऐसा घटाना हो तो एक नंबर इधर बगल वाले को दे दो, तो ये नंबर बचेगा उनचास और पांच में से तीन जाएगा तो दो बटा पाँच बचेगा। कितना? उनचास सही दो बटा पाँच। तो हमारा option number C is a correct आया कि उनचास सही दो बटा पाँच इज करेक्ट आंसर है, उनचास सही दो बटा पाँच करेक्ट आंसर, ठीक है। तो इस तरह डिटेल्स जितना करोगे दिमाग उतना पजल्ड हो जाता है, पहले ये भी समझ लो आप। हाँ, कुछ चीज़ें क्लियर हो जाती है लेकिन दिमाग ज़्यादा पजल्ड होगा। तो आप डायरेक्ट जब आप क्वेश्चन को इतनी बातें समझ में आने लगी हों तो अब देखो कैसे करेंगे। इस क्वेश्चन को इतना बहुत बड़ा करने की आवश्यकता शायद हमारे अनुसार नहीं है, बाकी आपकी इच्छा है।
आप जब आप जल्दी से करोगे इस क्वेश्चन को और डायरेक्ट अब इतनी बातें क्लियर हो गई, प्लस माइनस कहाँ पे क्या हो रहा है, इतनी बातें क्लियर होने के बाद अब इतना बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब देखो कैसे हो सकता है। यहाँ पे ऑप्शन देखिए उनचास उनचास चारों में आ रहा है और सब में हर में दो बटा पाँच, एक बटा पाँच, तीन बटा पाँच, दो बटा पाँच, चार बटा पाँच, तो नंबर भी डिफरेंट ऐसा दिख रहा होगा, ठीक है। अब मान लो हमारे पास कोई नंबर है सामने लिखा हुआ, तो आप तिहत्तर और जब छब्बीस को जोड़ा तो आपने देखा निन्यानवे आया, एकदम सही। और उनतीस और माइनस माइनस दोनों है तो जोड़ा तो माइनस में आया और कितना आया उनचास। तो हमारे पास जो नंबर पूर्णांक वाला नंबर जो बचा वो पचास बचा। बोलो सही है, कहो हाँ। अब आठ वाला नंबर, ये आठ है, ये आठ है इसका हर, तो ये सात में से एक गया, वो बचेगा माइनस छः बटा आठ। और इसको जब बेटा सिंप्लीफाई किया आपने तो माइनस तीन बटा कितना बचा चार, कितना बचा तीन बटा चार। और हमारे पास पहले से माइनस तीन बटा चार, मतलब एक माइनस तीन बटा चार पहले से और एक तीन बटा चार और आ गया। जब दो निगेटिव निगेटिव हो और यहाँ पे हर भी बराबर हो तो अंश को जोड़ लेंगे, तो माइनस तीन माइनस तीन माइनस छः हो जाएगा, माइनस छः बटा चार। अब नीचे वो मत जोड़ लेना, कुछ लोग क्या करते हैं छः बटा आठ कर लेंगे, तो छः बटा आठ नहीं करना बेटा, ठीक है, नीचे वाला नहीं जोड़ना है, ठीक है। जब कभी भी भिन्न जोड़ रहे हो तो अंश को जोड़ते हैं, हर समान होना चाहिए, हर जब समान है, पैर एक जैसा हो तो एक ही पैर लिखना है, ठीक है। और इसको जब दो दो से काट दोगे, दो से ऊपर दो से नीचे, दो तीन छः और दो दूना चार, समझ आया कि नहीं? तो माइनस तीन बटा दो हो गया, कितना हो गया माइनस तीन बटा दो हो गया। तो आप यहाँ पे पचास तो आया और माइनस तीन बटा दो आया, और हमारे पास क्या बचा हुआ है नंबर में? अब हमारे पास देखो ये इसका इसके साथ क्रियाक्रम कर दिया, जो बचा हुआ था तीन बटा चार के साथ कर लिया, ठीक है। बचा हमारे पास नौ बटा दस, वो भी कैसा पॉजिटिव, ठीक है। तो इसको नौ बटा दस के साथ क्रियाकलाप करेंगे। अब इसका क्रियाकलाप नौ बटा दस के साथ करेंगे ये वाला नंबर का, लेकिन अब हर समान नहीं है, इसके हर समान नहीं है, तो इसके हर को समान करने के लिए आप क्या करोगे, इसको भी दस बनाना तो पांच से नीचे पांच दूना दस हो जाएगा, जब नीचे किया तो ऊपर को भी पांच से गुणा करना पड़ेगा। पांच गुणे तीन जब गुणा करोगे तो माइनस पंद्रह आएगा, माइनस पंद्रह, माइनस पंद्रह बटा दस और माइनस प्लस नौ बटा दस। हर समान है तो दस ही लिखेंगे, लेकिन अंश को यहाँ पे क्या करेंगे, जोड़ घटा लेंगे। तो पंद्रह में से देखिए पंद्रह में से नौ गई तो यहाँ बचेगा छः, वो भी निगेटिव में, और इसको काटोगे आप तो माइनस तीन बटा पाँच। काटने का मतलब भाग करने की बात कर रहे हैं हम, दो तीन से दो से ऊपर और दो से नीचे भाग करेंगे, दो तीन छः दो पंचे दस, माइनस तीन बटा पाँच। जो पचास में तीन बटा पाँच जब घटाओगे तो आप समझ गए होंगे, पहली वाली वीडियोस कृपया देख लीजिएगा, ये बात आपको वहां पे कंफर्म हो जाएगी कैसे घटवाया था। देखो तीन बटा पाँच जो बेटा ये किससे छोटा है, एक से भी छोटा है, तो मैंने इसीलिए इसको एक नंबर देता हूं। पचास में से एक घटा दोगे तो बचेगा क्या है, उनचास बचेगा, ठीक है। और जब एक ऐसा बन जाएगा, एक माइनस तीन बटा पांच का फॉर्मेट बनेगा। एक माइनस तीन बटा पांच का फॉर्मेट का मतलब हर में से अंश को घटा लो, पांच में से तीन जाएगा तो ये बचेगा एक बटा पांच, क्लियर। तो सॉरी पांच में से तीन जाएगा दो बटा पांच, तो हमारी वैल्यू जो आएगी उनचास सही दो बटा पांच आएगा। तो शायद आशा है कि आपको ये सारे प्रश्न समझ में आ रहे होंगे, और कृपया आप एक से दो बार घर पे करोगे, बिना किए कुछ नहीं हो सकता और बिना गणित के कोई एग्जाम भी क्वालिफाई नहीं हो सकता। नौकरी चाहिए तो आपको मैथमेटिक्स सीखनी ही है। आप लोग के लिए ही मैंने इतना बेसिक वीडियो बनाने के लिए प्रयास किया कि हाँ, आप लोग को जो व्यक्ति परेशान है और नहीं आ रहा उसको मैथमेटिक्स, उनके लिए मैंने वीडियोस बनाई है, ठीक है। तो अगला प्रश्न सेम एज भिन्न का अगला प्रश्न, जिससे आपको देख करके डर लगता है कि क्वेश्चन ऐसे कैसे लगेंगे, तो आप देख देख के दो दो सेकंड में क्वेश्चन लगाओगे। आप डायरेक्ट कैसे करोगे इसको, सब प्लस है आठ छः, आठ और छः चौदह, चौदह और आठ कितना हो, बारह कितना हो जाएगा बेटा, चौदह और बारह मिला के छब्बीस, ठीक है। छब्बीस और चौदह मिला करके आप देख रहे हैं, छब्बीस और चौदह मिला देंगे तो ये बनेगा अड़तीस। बोलो समझ में आया? इतनी बात समझ, देखो चौदह आठ छः चौदह, चौदह अट्ठाईस, अट्ठाईस सॉरी चौदह दोनों अट्ठाईस, ये हाँ ये हो जाएगा तीस। आठ छः चौदह, चौदह अट्ठाईस, अट्ठाईस और बारह तीस हो गया, ये टोटल थर्टी हो जाएगा। कितना आ गया तीस। अब इसमें हमको देख रहे हैं चौदह चौदह अट्ठाईस, सॉरी तीस क्यों हो रहा है, ये चालीस बनेगा पूरा, ठीक है सॉरी। तो ये हो गया हमारा चालीस और एक बटा दो, और यहाँ पे सारे नंबर को देखिए भिन्न वाले, एक बटा दो, एक बटा तीन, एक बटा छः और तीन बटा चार। किसी के हर बराबर नहीं है, जब किसी का हर समान ना हो तो सबका एलसीएम ले लिया करो डायरेक्टली, ऐसे डायरेक्टली तीन का, दो का और छह का और चार के पहाड़े में दो, देखो दो छंग बारह भी आएगा, तीन चौक बारह भी है, छह दूना बारह और चार तेई बारह, मतलब सबके पहाड़े में देख रहे हैं कि चार बारह बारह आ रहा है, तो मान लेता हूं सबका हर बारह। अब जब सबका हर आपने बारह माना है तो सबका एलसीएम भी लेना पड़ेगा, मतलब जब यहाँ बारह बनाना है तो छह से नीचे और छह से ऊपर गुणा करोगे, ठीक है। इसको बारह बनाने के लिए चार से ऊपर और चार से नीचे, इसको बारह बनाने के लिए दो से ऊपर दो से नीचे, और इसको बारह बनाने के लिए तीन से ऊपर तीन से नीचे, ठीक है। तो ये हो जाएगा बेटा छः और ये हो जाएगा चार, ये हो जाएगा दो, और ये तीन से नीचे किया, तीन से ऊपर भी किया है अपने लास्ट वाले नंबर में, तो तीन त्रिका कितना हो गया नौ। अब इसको सबको जोड़ लो, छः चार दस, दस दस दो बारह, बारह और नौ इक्कीस, इक्कीस बटा बारह, और इसको आपने जब सिंप्लीफाई करेंगे, मतलब तीन तीन से डिवाइड करोगे, तीन सात इक्कीस, तीन चौक बारह, ये सात बटा चार हो गया। और सात बटा चार को आप भाग करने की इच्छा है तो आप भाग कर दो। जब सात को चार से भाग करेंगे एक बार जाएगा, जब सात को चार से भाग करोगे ना तो चार एक के चार जाएगा और बचेगा हमारा तीन। तो जितनी बार जाता है उसको सही में लिखा जाता और शेष ऊपर लिखते हैं अंश में बटा जिससे भाग कर रहे हैं। तो 40 सही तीन बटा चार का मतलब 40 और एक यहाँ जुड़ जाएगा, 40 और एक कितना हो जाएगा, इकतालीस सही तीन बटा चार। बोलो समझ आया? इकतालीस सही तीन बटा चार इज करेक्ट आंसर. Clear हुआ? तो इस प्रकार इस प्रकार आप जब इस भिन्न को, ऐसे भिन्नों को आप प्रश्न को हल करोगे तो शायद आपको धीरे धीरे बातें समझ में आने लगेंगी बेटा। अब आगे देखो, इस भिन्न पर आधारित मैंने कई सारे प्रश्न करवा दिए, तो अब आप कुछ ऐसे मजेदार वाले प्रश्न देख लो कि कैसे करेंगे, ठीक है। देखो अब ऐसे प्रश्न लिखे हूं, इसे आसान वाले थोड़ा प्रश्न लेता हूं जिससे आपको समझ में आ जाए, ठीक है। तो पहले तो ये दशमलव वाले ना करके नॉर्मल वाले पहले नंबर लेते हैं। चलो पहले ये वाला देखता हूं। जब ये नंबर जोड़ना हो, आपको जोड़ना हो इकाई को देखते भर में कैसे करोगे, तो सबका इकाई का अंक आ रहा है। यहाँ पे हम बहुत सारे तरीके लगा सकते हैं जो अभी नंबर बताए हैं। पहले तो आप बेसिक तरीका सीख लो, बेसिक तरीका सीखने के बाद आपको डिजिट सम कराऊंगा जिससे और भी बेहतर फास्ट तरीके से क्वेश्चंस का आंसर निकाल पाओगे, ऑप्शन चेक कर पाओगे, ठीक है। लेकिन पहले आप इसको देखो, देखो इसका इकाई, इसको जब जोड़ना हो, दो नंबर जोड़ना हो तो इकाई को इकाई से, दहाई को दहाई से जोड़ते हैं। तो पांच को पांच से, पांच और इकाई को इकाई, पांच कितना हो गया छह, दहाई पांच और आठ, आठ पांच तेरह, तेरह के तीन हासिल बची एक। फिर देखो छह, यहाँ पे देखो छह और छह दो आठ, एक हासिल नौ और दो एक तीन। तो ये तो आपने जोड़ लिया, उसके सामने माइनस था, माइनस लगा लिया, और आठ तीन छह नौ देख रहे हैं। तो इस तरीके से आप घटा करके कर सकते हो। अब हम दूसरा कॉन्सेप्ट जो लगाएंगे वो देखो, नौ नौ में से छह जाएगा तो बचेगा तीन, ठीक है। अब ये नंबर बड़ा है, ये बड़ा है, बड़े में से घटाना है छोटे को, ये छोटा है, ठीक है, ये आपको याद भी रखना है ऐसे ही। और छह में से जब तीन घटाओगे तो तीन बचेगा, तो डबल तीन वाली वैल्यू हमारे पास बी में आ रही, लेकिन इनमें से कोई नहीं ऑप्शन है तो मत लगाना। फिर यहाँ पे एक उधार लिया क्योंकि नौ घटेगा नहीं, तो तेरह, तेरह में से जब नौ घटाओगे बेटा चार बचेगा, ठीक है। और यहाँ क्या बचा हुआ आठ, आठ पे बगल को उधार दे दिया तो बचा कितना बेटा, यहाँ पे सात बचा, सात में से तीन निकाला तो यहाँ चार बचा। तो चौवालीस तैंतीस इज करेक्ट आंसर, ये आपके पेपर में आ चुका है, आया हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो इस तरीके से आप धीरे धीरे प्रश्नों को हल करोगे और यहाँ डिजिट सम लगा करके भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे नंबर तो सेम ही इधर उधर दिख रहे हैं, इनमें से कोई नहीं ऑप्शन भी दिख रहा है, ठीक है। तो अगला प्रश्न देख लो।
अगला जो प्रश्न है हमारे स्क्रीन पे, आप इसको सेम एज वही लिखा हुआ है, देखो सेम एज वही लिखा है, बस परेशान नहीं होना है आपको देख करके कि ऐसा कैसे लगाएंगे। तो दो ये निगेटिव नंबर है, आप समझो, तो दोनों निगेटिव को जोड़ लो। नौ पाँच कितना, नौ पाँच चौदह के चार हासिल बची एक, ठीक है। आठ और पाँच तेरह, तेरह एक कितना हो गया चौदह, हासिल कितनी बचेगी एक। फिर यहाँ जीरो और छः, छः हो गई एक, हासिल कितना हो गई सात, ठीक है। और यहाँ पे दो और तीन, तीन दो पाँच, कितना हो गया तीन दो पाँच, तो यहाँ पे पूरा पाँच लिख देंगे, कुछ नहीं बचा हुआ था। और माइनस करना है आपको नाइन फाइव वन टू में से, ठीक है। अब इतना करने के बाद आप कैसे घटाओगे इसको देखो, अब एक दो में से चार घटेगा नहीं तो आप कैरी ले लोगे यहाँ पे बारह, बारह में से चार गई तो आठ, अब आठ देखो इस ये तो हो ही नहीं सकता, तो ऑप्शन ये और ये क्लिक कर रहा होगा। फिर यहाँ पे एक उधार ले लिया था तो यहाँ बचा जीरो, जीरो फिर बगल से उधार लिए दस हो गया, एक के स्थान पर कितना बन गया दस। जब आप बगल को दे दिया तो यहाँ जीरो हो गया, बगल से लिया फिर ये बन जाएगा दस, और दस में से चार गई तो ये बचेगा छः। तो देखो सिक्स एट सिक्स एट दोनों में आ रहा है। अब यहाँ बचा है पांच की जगह पे क्या बचेगा चार बचा, क्यों बगल वाले को कैरी दे चुका हूँ। अब यहाँ पे चार में से सात तो जाएगा नहीं, फिर बगल से उधार लेंगे। जब बगल वाले से उधार लिया तो हो गया चौदह, और चौदह में से सात गया तो यहाँ बचेगा सात। तो आपका नंबर एक क्लिक हो रहा है पहला ऑप्शन। और यहाँ पे कितना बचेगा, यहाँ पे बचेगा भाई एक उधार दे चुका हूँ आठ, आठ में से पांच गई हो तीन, तो देख रहे हैं सैंतीस अड़सठ इस करेक्ट आंसर। जो ऐसा करता है ना ऊपर लिख नीचे लिखने में बेटा टाइम बर्बाद हो जाएगा, तो ऊपर नीचे की आदत जिंदगी मत करिए, क्योंकि ऊपर नीचे करते करते जीवन बीत जाएगा। तो ऊपर नीचे मत करिए, ऊपर नीचे के चक्कर में पड़ोगे तो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। तो ऊपर नीचे के चक्कर में बर्बादी आती है। तो यहाँ पे आप देखोगे इस तरीके से करोगे तो टाइम टेकिंग, आप इकाई को इकाई से और दहाई को दहाई से घटाएंगे और जोड़ेंगे भी, ठीक है। और गुणा भाग करने की विधि मैं नेक्स्ट वीडियोस में अभी कराऊंगा, तो इसको आप इसी प्रकार आप धीरे धीरे बातों को समझिए, जिससे आपको बहुत सारी चीजों का ज्ञान हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, ठीक हो। ऐसा जब क्वेश्चन आए और करें क्या कैसे, इसके लिए आप लोग बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हो कि कैसे करेंगे, तो आपको कुछ नहीं करना, ये क्वेश्चन मार्क का मतलब इसका मान निकालना है, ठीक है। ये नंबर आपको उधर लेके जाना है, उधर लेके जाना मतलब घटा देना है, ठीक है। पहले तो ये दोनों नंबर जोड़ लो, देखो आठ और छः चौदह, चौदह के चार हो गया, आठ और पांच ये कितना हो गया तेरह, तेरह और एक हासिल कितना हो गया चौदह। नहीं एक मिनट गड़बड़ हो गया बेटा, यहाँ पे एक नंबर हमने मिस कर दिया। देखो बस ठीक है। अब देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे पांच हो गया, पांच और चार, पांच चार नौ, एक हासिल बची हुई दस, क्लियर। और तीसरा तीसरा नंबर वन और एट नाइन और एक हासिल दस हो गया, आठ एक नौ, एक हासिल बगल की बची हुई दस हो गया। फिर तीन और दो पांच, एक हासिल छह हो गया। तो ये आपको घटाना और जोड़ना आना चाहिए। और आप घटाओगे चार, जब इधर नंबर आएगा, जब एक तरफ से दूसरे तरफ आता है, जैसे अपने घर से हम मौसी के घर मामा के यहाँ जाएंगे तो सोच में परिवर्तन, पॉजिटिव का निगेटिव, निगेटिव का पॉजिटिव, इतना आपको सोचना ही होगा। तो निगेटिव कर लो वन और दो जीरो। अब यहाँ चार में से दो जीरो घटाओगे चार ही बचेगा, यहाँ उधार लोगे दस, दस में से दो गया आठ बचेगा। और जब एक में उधार ले लें, बीच में जब जीरो हो जाए, बीच में जब जीरो हो तो बगल में जब दो जीरो जीरो हो, एक में आपने कैरी दिया, बीच के सारे नंबर नौ नौ हो जाते हैं। कैसे? तो ये नंबर जो बचेगा आपका, ये वाला नंबर, ये नौ बन जाएगा। क्या हो जाएगा? नौ हो जाएगा। और नौ में से बेटा एक माइनस करोगे तो ये बचेगा आठ, और बचा ये वाला डिजिट भाई पांच बचा हुआ, क्योंकि आपने बगल में कैरी दे चुके हैं। तो पांच में से चार घटाओगे बचा एक, अट्ठारह चौरासी आप देख रहे होंगे कहीं ना कहीं ऑप्शन में आ रहा होगा, ठीक है। तो इस कदर आप जब प्रश्नों को करोगे तो जोड़ घटाव का या जो भी आप में ये बेसिक तरीके में प्रॉब्लम आ रही हो, यही क्वेश्चन आए हुए हैं सारे, एक एक क्वेश्चन एग्जाम में, ऑनलाइन एग्जाम में, ऑफलाइन एग्जाम में आया हुआ है, वही सारे प्रीवियस प्रश्नों को मैं लेकर आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं, ठीक है। जैसा कि समझ में आएगा जो भी, तो आप एक बार नीचे कमेंट जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना मुझे, ठीक है। अब अगला प्रश्न मैं देखता हूं और क्या जोड़ घटाव पे, जैसे ये दशमलव वाले प्रश्न है तो अभी दशमलव वाले भी कराऊंगा। तो पहले तो ये दो प्रश्न यहां पर, इसको भी आप कर लो पहले। देखो ये भी प्रीवियस पेपर में आया हुआ प्रश्न है। और ये देखो जब ये नंबर प्लस प्लस में, तो यहाँ प्लस लिख लो और ये निगेटिव निगेटिव में इधर कर लो। और आप गलती क्या करते हो, आप यहाँ जोड़ोगे, यहाँ जोड़ोगे, फिर लेके जाओगे, फिर जोड़ोगे ना, दो बार जोड़ने का प्रयास कर रहे हो। जब आप एक साइड में इधर ये पॉजिटिव है, इधर जोड़कर इधर ले जाओगे, सब पॉजिटिव हो जाएगा। एक साइड में लाओगे, एक तरफ में सारे चिन्ह समान हो जाएंगे, तो सबको जोड़ लो एक साथ में। तो देखो इकाई से आठ सात पंद्रह, पंद्रह और चार उन्नीस, उन्नीस एक बीस, मतलब जीरो आ गया। क्लियर? ये तरीका आपको समझ में आना चाहिए कि दोनों निगेटिव उधर ले जाएंगे, दोनों पॉजिटिव हो जाएगा, सिर्फ क्वेश्चन मार्क बचेगा, मतलब हमारी वैल्यू जो आएगी। आप ना हो तो मैं एक बार पूरा एक्सप्लेन करके दिखा देना चाहता हूं, देखो, क्योंकि बाद में परेशानियां बनी रहेंगी, फिर दिक्कत आएगी आपको।
देखो बेटा, अब यहाँ पे क्या करते हैं, नाइन एट नाइन एट और plus seven eight eight seven और निगेटिव इधर लेके आएंगे तो पॉजिटिव हो जाएगा, फोर टू थ्री फोर और प्लस थ्री टू फोर वन। अब बराबर में सिर्फ क्वेश्चन मार्क बचा हुआ है, ठीक है, ये नंबर हो जाता है। ये बातें आपको डायरेक्ट वहां पर समझ में आनी चाहिए। ये बातें वहां पे यदि डायरेक्टली समझ नहीं आ रही तो कोई बात नहीं, तब आपके लिए प्रॉब्लम होगा, तब ये लाइन खींचनी पड़ेगी, इसकी जरूरत नहीं है आपको। मैं डायरेक्ट यहाँ कराता हूँ, आठ सात पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस, उन्नीस और एक बीस, ये हासिल आपके दिमाग में होनी चाहिए, लिखने की जरूरत नहीं बच्चों की तरह। नौ नौ आठ कितना हो जाएगा, नौ आठ सत्रह, सत्रह और तीन कितना हो जाएगा बीस, और बीस और चार चौबीस, चौबीस और दो छब्बीस। देखो दो सिक्स जीरो सिक्स जीरो दो जगह सब जगह दिख गया, फिर भी आपके पास दो बचा हुआ है। फिर आठ आठ सोलह, सोलह और दो अट्ठारह, अट्ठारह दो बीस और दो बाईस। देखो two six, two six zero, two six zero सब में मैच कर रहा होगा। फिर दो बचा हुआ हमारे पास। फिर नौ, नौ सात सोलह, सोलह चार बीस, बीस और तीन तेईस, और तेईस हासिल दो बची हुई है पच्चीस, पच्चीस दो सौ साठ जो आंसर आ रहा होगा, देखो आपके पास पच्चीस दो सौ साठ लास्ट ऑप्शन है हमारे पास, पच्चीस दो सौ साठ, पच्चीस दो सौ साठ। तो यहाँ पे मैं डिजिट सम से भी सिंप्लीफाई कर सकता हूँ ऑप्शन को, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो यहाँ डिजिटल सम के द्वारा भी क्वेश्चन को वेरीफाई कर किया जा सकता है और आसानी से जब आप इसको करने लायक हो जाओगे तब मैं डिजिट सम के द्वारा थोड़ा हाई लेवल वाले प्रश्नों में कराऊंगा इसको डिजिट सम के द्वारा। क्लियर हो गई बात है। अब आते हैं अगले अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं कैसे करेंगे आप ये दशमलव वाले प्रश्न को। अब दशमलव वाले प्रश्न में क्या परेशानियां होती, क्यों नहीं लगा पाते आप, उसके लिए देखो बेटा, ठीक है, इसमें क्या दिक्कत होती है आपको। अब आप देखो सबसे पहली गलती क्या करते हैं हम लोग को, चिन्ह का समझ नहीं होती। जब आपको चिन्ह की समझ नहीं होगी, जब ये निगेटिव है तब इधर ले जाओगे पॉजिटिव हो जाएगा, और ये निगेटिव है इधर आएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा। तो आप लिखो यहाँ पे, यहाँ पे एक बार मैं लिख के दिखाता हूं कि गलती क्या है। Minus four one three point nine two, और ये नंबर इधर आएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, और two nine two point two four, और ये क्वेश्चन मार्क पॉजिटिव। ये आपके पास इतनी बातें समझ में आएगी, जब ये जहन में आपके दिमाग में है तब ये बात आपकी क्लियर हो जाएगी कि कैसे लगाना है, ठीक है। अब आप देखो ये वाला नंबर, ये नंबर आपका पॉजिटिव वाला, ये दोनों साथ में पहले जोड़ेगा।
गलती क्या होती है, हम लोग दशमलव को हमेशा ऊपर नीचे ऊपर नीचे रख के जीवन भर घटाते रहें। नॉर्मल नंबर है फिर भी ऊपर नीचे, दशमलव वाले नंबर है फिर भी ऊपर नीचे, गुणा करना है फिर भी ऊपर नीचे, तो ये इससे बचना है आपको। देखो दशमलव हो चाहे गुणा हो चाहे भाग हो, सबको मैं एक ही तरीके से जैसा है वैसे उसके सिर से सिर को, पैर को पैर से, मतलब हर एक अंग को उसके अंग से मिला के जोड़ घटा देते हैं, बस सीधी सी बात। दशमलव दिख रहा है यहाँ, दशमलव दिख रहा है, दशमलव के पीछे दो अंक है, दशमलव के पीछे दो अंक है, इतना आपको याद होना चाहिए। दशमलव के पीछे दूसरे अंक को दशांक कहते हैं और शतांश कहते हैं, शतांक को शतांश से मैंने जोड़ा, चार तीन सात लिखा, बोलो समझ आया। और दशमलव के पीछे पहले अंक को पहले अंक से छह दो आठ लिख लिया, बोलो समझ, फिर दशमलव लगा लिया, बस इतनी बातें हैं। और दशमलव के पहले पहले अंक को इकाई को इकाई से दो दो चार कर लिया, और दहाई को दहाई से नौ जीरो नौ हो गया, और दो और तीन पांच हो गया। बोलो बेटा समझ में आया ना। तो इतनी बातें जब आप ये समझ में आ जाएगा तो माइनस में बचेगा ये minus four one three point nine two. मैं करूँ इसको तीन स्टेप दो स्टेप ना बना के एक स्टेप में इसको करने लायक बन जाओगे, मैं करा सकता हूँ इसको और करा भी दूंगा। देखिए अभी अब इसको घटाना, ये नंबर बड़ा है ये नंबर छोटा है, इस बात को ध्यान रखना। फिफ्टी नाइन पाँच सौ चौरानबे और चार सौ है, तो ये छोटा वाला है और ये पहले वाला बड़ा, ये बड़ा है और ये वाला लास्ट वाला छोटा है। तो आप इसको कैसे घटाओगे वो भी देख लो आप। जब सात में से दो घटाओगे तो ये बचेगा पांच, ठीक है, और आठ में से जब नौ घटाओगे तो घट नहीं पाएगा, तो बगलिया वाले से उधार लेना। जब बगल वाले से उधार ले लोगे तो ये बचेगा अट्ठारह, अट्ठारह में से नौ आएगा तो ये नौ बचेगा। बोलो समझ आया। ये चार वाला नंबर जो बचा हुआ है ये बेटा ये हो गया तीन, तो तीन में से तीन घटाओगे तो ये हो जाएगा जीरो, ठीक है, और नौ में से एक घटाओगे तो ये हो जाएगा आठ, और पांच में से चार घटाओगे तो हो जाएगा एक, तो अस्सी, एक सौ अस्सी पॉइंट पंचानबे आपका देखो ये ऑप्शन सी वाला इस करेक्ट आंसर आ रहा है, ठीक है। तो इस कदर आप जब प्रश्नों को करने लगोगे तो आपकी क्षमता बढ़ने लगेगी धीरे धीरे। और आपको बता दूं, बार बार मैं कह रहा हूं, दो दो तीन तीन बार जितनी टाइम्स आपको समय मिले उतनी बार करिए। मोबाइल फालतू का यूज मत, मत करिए, यूटिलाइज करिए जैसा कि मैं बता रहा हूँ। ऑनलाइन घर पे बैठे आप बातों को समझते हुए इस लॉकडाउन में अपनी समस्याओं को खत्म कर लीजिए। जो आपकी मैथ से रिलेटेड समस्याएं हैं उसको आप खत्म कर लीजिए, फिर बार बार मौका नहीं मिलेगा, ठीक है। और आपकी मैथमेटिक्स की प्रॉब्लम खत्म हो गई तो आशा है कि मुझे आने वाला जो एग्जाम होगा उसमें आप बेहतर स्कोर करोगे गणित का, ठीक है। तो अब आते हैं नेक्स्ट प्रश्न में, और ये दशमलव का अगला प्रश्न है, इसको भी आप उसी प्रकार कर पाओगे। देखो तो अब इस वाले क्वेश्चन को देखो, दशमलव पीछे दो अंक, दशमलव पीछे तीन अंक, दशमलव पीछे चार अंक, दशमलव पीछे पाँच अंक। तो क्या पांचवा अंक कहीं पे है? नहीं है। आप ऐसे कर लो, ठीक है। एक बच्चा दशमलव के ऐसे करेगा 99.99, फिर लिखेगा दशमलव 9, फिर यहाँ 999 लिखेगा, फिर लिखेगा 9 पॉइंट, यहाँ 9, यहाँ 9, यहाँ 9, फिर यहाँ 9, फिर यहाँ लिखेगा 9.99999। ये बदतमीजी करने का कोई मतलब नहीं आपको, ठीक है। तो इस प्रकार आप जोड़ोगे तो कोई बेहूदगी है, आपको बता दूँ। यहाँ पे 9 करोगे, 9 9 18 करोगे, 18 के 8, 9 त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस दो उनतीस करोगे, फिर 9 चौक छत्तीस, 9 9 जोड़ोगे छत्तीस, और छत्तीस और दो करोगे तो यहाँ पे अड़तीस आएगा, तीन बचेगा, नौ चौक छत्तीस, तीन उनतालीस करोगे, फिर तीन बचे, नौ चौक छत्तीस और तीन उनतालीस करोगे, नौ नौ और तीन करोगे बारह आएगा। तो कुछ गड़बड़ आ रहा है, one two nine, ninety nine. तो यहाँ पे ये ऑप्शन जो दिया हुआ यही मिस्टेक बेटा दिया हुआ है। क्यों, अभी मैं बता दे रहा हूँ, क्योंकि 99 है तो कभी उनचास अड़तालीस कभी नहीं आ सकता है, ठीक है। हाँ, ऑप्शन मिस्टेक है, याद रखना। तो चलिए मैं ये तरीका छोड़ करके डायरेक्टली यहाँ देखो, तो पांचवा अंक तो हमारे पास दशमलव के पीछे पांचवा अंक है ही नहीं, ठीक है। दशमलव के पीछे चौथा अंक यहाँ पे और चौथा अंक यहाँ पे, नौ नौ अट्ठारह, क्लियर हो गया। एक हासिल बचा हुआ है, एकदम नोट करते रहना। दशमलव के पीछे तीसरा अंक यहाँ पे नौ, नौ अट्ठारह यहाँ पे तीसरा अंक और यहाँ पे नौ त्रिक सत्ताईस, और एक हासिल कितना हो जाएगा अट्ठाईस, नौ त्रिक सत्ताईस, एक मिनट कहाँ पे तीसरा अंक हो गया, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, नौ नौ अट्ठारह, नौ त्रिक सत्ताईस और एक अट्ठाईस हो जाएगा। यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो गया होगा, नौ नौ अट्ठारह, नौ त्रिक सत्ताईस, एक अट्ठाईस, हाँ एक ही आठ आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अट्ठाईस, एक अब हासिल बची हुई दो। अब दूसरा अंक यहाँ पे लेंगे नौ, नौ अट्ठारह, नौ त्रिक सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस, दूसरा दशमलव के पीछे सेकंड डिजिट छत्तीस और दो जोड़ेंगे अड़तीस हो जाएगा, फिर बचेगा तीन हमारे पास हासिल में। दशमलव के पीछे सेकंड फर्स्ट वाला नंबर नौ, नौ अट्ठारह, नौ सत्ताईस, नौ छत्तीस और छत्तीस और तीन जोड़ेंगे उनतालीस हो जाए। उसके बाद तुरंत दशमलव लगा दिया। फिर दशमलव के पहले, दशमलव पीछे नहीं, दशमलव के पहले पहला अंक नौ, नौ अट्ठारह, नौ सत्ताईस, नौ छत्तीस और छत्तीस तीन उनतालीस, कितना हो गया छत्तीस और तीन उनतालीस। फिर तीन बचा हुआ, एक ही अंक है नौ और नौ तीन कितना हो जाएगा बारह। बस।
क्लियर? तो इस प्रकार आप क्वेश्चन को करोगे तो बेहतर तरीके से कर पाओगे, कोई मिस्टेक नहीं आने वाली है। तो एक ये पूरा रो और कॉलम बना रहे हो, ये देखो और हमारे कॉन्सेप्ट को देखो, दोनों में बहुत बड़ा फर्क आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार आप करोगे तो बेहतर तरीके से क्वेश्चनों को कर पाएंगे। आशा है कि आपको समझ में आ गया होगी बातें। तो बेटा आगे अभी बहुत सारे <coughs> प्रश्न है इस तरीके से देख रहे हैं दशमलव वाले वाले, तो अगले वीडियोस में आपको समझाने का प्रयास करूंगा और ये मैं दे दूंगा, आप घर पे करिएगा ये सारे क्वेश्चंस को, ठीक है। जैसा कि एक क्वेश्चन यहाँ पे मैं इसको करा देता हूँ, तो 11 का स्क्वायर, जैसा कि ये क्वेश्चन है तो इसमें गलतियां क्या होती हैं लोग नहीं कर पाते हैं, तो इसको भी मैं लास्ट करा देता हूँ। देखो 11 का स्क्वायर दिया तो 11 का स्क्वायर 121 होता है, पता है, माइनस फिर 11 का स्क्वायर 121 ही लिखा हुआ है, लेकिन एक के बाद दशमलव पीछे से हो तो पीछे से एक के बाद दशमलव, जब 1.1 को और 1.1 से गुणा करेंगे, ठीक है, तो 121 आएगा। यही मैं गुणा वाले क्वेश्चन में कराऊंगा, पीछे से एक और एक दो अंक के बाद दशमलव लगेगा, और माइनस फिर 11 करेंगे में 121, दो अंक के बाद है तो दो और दो फिर चार अंक के बाद दशमलव लगेगा। ये देखो मैं अगली वीडियोस में ये सारी कहानियां बताऊंगा, अभी नहीं, इसको करिएगा फिर कराऊंगा, क्योंकि बाकी अभी बहुत सारे प्रश्न हैं, वीडियोस थोड़ा लंबी हो जाएंगे तो थोड़ा आपको क्रिटिकल हो जाएगा फिर करने में, ठीक है। तो अगले प्रश्न में कराऊंगा आपको बहुत सारे, अभी एक कैलकुलेशन पॉइंट और आएंगे, तो अभी एक वीडियोस और बनाएंगे जिसमें ये सारा समावेशन हो जाएगा। करीब ये पचास मिनट की वीडियो हो, पचास मिनट ज़्यादा बैठ के देख भी नहीं पाओगे आप, तो आराम से थोड़ा थोड़ा छोटी छोटी शॉर्ट वीडियोस होंगी तो बेहतर होगा। Thank you so much, फिर मिलते हैं अगली क्लास में, और बेहतर कंटेंट के लिए और बेहतर बेसिक कॉन्सेप्ट को देखने के लिए जरूर एक बार शेयर जरूर करें अपने सहयोगियों को जिनको मैथमेटिक्स में प्रॉब्लम है। यदि ज़्यादा से ज़्यादा लोग व्यूज़ करते हैं तो मैं नेक्स्ट वीडियोस बनाऊंगा, नहीं तो मुझे लगेगा भाई आपको आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देखेंगे तो मुझे लगेगा हाँ नीड है, तो नीड है तभी मैं एफर्ट करूंगा इस चीज़ पर। Thank you so much, फिर मिलते हैं, और अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर करिएगा, और फिर नेक्स्ट वीडियोस, वीडियोस नंबर चार थर्ड जो हमारा होगा उस में आएंगे फिर से लेकर। Thank you so much, धन्यवाद।